फरवरी माह में नई दिल्ली में विश्व के जी ट्वेंटी समूह के देशों की सम्मिट होने जा रही है। सम्मिट को लेकर उद्योग और पर्यटन जगत से जुड़े लोगों में हर्ष का माहौल है।
फरवरी माह में नई दिल्ली में विश्व के जी ट्वेंटी समूह के देशों की समिट होने जा रही है। समिट को लेकर उद्योग और पर्यटन जगत से जुड़े लोगों में हर्ष का माहौल है। एफमेक के अध्यक्ष एवं नगर के प्रमुख शू एक्सपोर्टर्स पूरन डाबर ने कहा कि जी ट्वेंटी समिट से भारत की छवि विश्व पटल पर अच्छी होगी। ताजनगरी में जी ट्वेंटी देशों के प्रतिनिधि ताजनगरी भ्रमण पर आएँगे। इससे ताजनगरी के पर्यटन क्षेत्र को पंख लगेंगे।
देखिए, जी-20 समिट की अध्यक्षता इस बार भारत को मिली है तो निश्चित रूप से जब ऐसा जिम्मेदारियां बढ़ती हैं और जिम्मेदारियां बढ़ने के साथ में जब इनकी विजिट्स होती हैं तो शहरों के भी कहीं ना कहीं विकास, शहरों को परिवर्तित करने की कोशिश की जाती है। वो भारत आगरा को भी फ़ायदा मिलने वाला है, क्योंकि आगरा में तो हर राष्ट्राध्यक्ष ने आना ही आना है, क्योंकि हमारे पास ताजमहल जैसी विरासत हमारे यहाँ है, है ब्रज प्रदेश है, पूरा कृष्ण की का की नगरी भी है, मथुरा भी साथ में है। तो सब कुल मिलाकर के कि टूरिज्म को भी आने वाले समय में बहुत कुछ फ़ायदा मिलने वाला है।
जी ट्वेंटी समिट को लेकर सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ठ अधिवक्ता के सी जैन ने कहा कि जी ट्वेंटी समिट के दौरान ताजनगरी में वुमेन पावर एम्पावरमेंट को लेकर एक बैठक होगी। इससे ताजनगरी को जिला प्रशासन दुल्हन की तरह सजा संवार रहा है।
देखिए, एक आगरा के लिए एक बहुत बड़ा सुअवसर है कि जी ट्वेंटी की बैठक यहाँ पर होगी। सभी सदस्य देश के सदस्य यहाँ पर आएँगे, प्रतिनिधि आएँगे, तो आगरे की पर्यटन को चार चाँद लग सकेंगे, पंख लग सकेंगे, बशर्ते हम आगरा की एक साफ सुथरी छवि को प्रस्तुत कर सकें, एक अंतर्राष्ट्रीय शहर के रूप में आगरा की इमेज को प्रोजेक्ट कर सकें और हम लोग ये एक संदेश दे सकें जो उनके साथ पत्रकार आएँगे और जो लोग प्रतिनिधि आएँगे उनके माध्यम से कि आगरा में बहुत कुछ देखने के लिए ही है। हम लोग यहाँ पर्यटक आते हैं, वो सुबह आते हैं, शाम को चले जाते हैं। पर्यटन का पूरा लाभ यहाँ के व्यवसायियों को, यहाँ के होटल उद्योग को नहीं मिल पाता है और यहाँ के जो विरासत हैं, चाहे वो प्राकृतिक विरासत है, चाहे वो सांस्कृतिक विरासत है, मॉन्यूमेंट्स के रूप में, उनका पूरा प्रचार नहीं हो पाता है।
ताजनगरी में जी ट्वेंटी समिट के दौरान विदेशी मेहमानों का एक दल ताजमहल और नगर के विभिन्न विश्वदायी स्मारकों के दर्शन के लिए आएगा। इससे पर्यटन क्षेत्र से जुड़े लोगों में हर्ष का माहौल बना हुआ है। सी न्यूज के लिए अजय बहादुर की रिपोर्ट।